हेलो दोस्तों, आज हम लोग mathematical logic का एक्सरसाइज 1.4 करेंगे, उसका क्वेश्चन नंबर थ्री करने वाले हैं। अब देखिए, यहाँ पे without using the truth table लोग मोस्टली इसको ऑप्शन में प्रेफर करते हैं तो आपको इसको ऑप्शन में रखने की ज़रूरत नहीं है। आप ये एकदम सिंपल ट्रिक है जो आप फॉलो कर सकते हो। इसका जो मेन है वो ये टेबल है कि मतलब ये वाला टेबल अगर आपको आ गया तो आपको सब कुछ आ जाएगा, ठीक है। तो ये टेबल आपको लर्न करना पड़ेगा, कुछ कुछ चीजें लर्न करनी पड़ेगी, कुछ कुछ चीजें आपको समझ में आनी चाहिए। और यहाँ पे आपको पूरा लर्न करने की जरूरत नहीं है, कुछ बेसिक्स है, मतलब जैसे कि मैं अगर अभी यहाँ पे बता देता हूँ कि जैसे कि अगर ये हमारा टेबल है तो आपको सिर्फ कुछ लर्न करना है, वो एक ये लर्न करना है आइडेंटिटी लॉ और एक अपना डिस्ट्रीब्यूटिव आइडेंटिटी कॉम्प्लीमेंट और डी मॉर्गन और कंडीशनल, ठीक है। इससे ज्यादा कोई और कुछ अपने को लर्न करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो अब ये कैसे करते हैं अभी वो हम देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखना, पहली बात तो आपको ये टेबल याद होना चाहिए, बट स्टार्टिंग में आपको ये याद नहीं रहेगा, तो इसको आप लिख के प्रैक्टिस करोगे तो ज्यादा अच्छे से याद रहेगा। तो अब यहाँ पे देखते हैं, पहली बात तो क्वेश्चन नंबर ये वाला। अब यहाँ पे क्या बोला है, ये this is equivalent to this बोला, ठीक है। तो पहले तो मैं लेफ्ट हैंड साइड अपना ले लूंगा, जो कि हो जाएगा पी डबल इम्प्लाइज क्यू हो जाएगा। अब मेरे को इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, पहली बात तो मैं सिर्फ इसको ये लिख सकता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सेम चीज यहाँ पे लिख लूंगा, नेगेशन पी और क्यू एंड नेगेशन क्यू और पी मैंने यहाँ पे लिख लिया, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे, कंडीशनल लॉ बोलेंगे, ठीक है। तो ये पहली बात तो न्यू टेक्स्ट बुक के हिसाब से बाय कंडीशनल लॉ हो जाएगा, ठीक है। ये ओल्ड है इसीलिए यहाँ पे कंडीशनल दिया, तो बाय कंडीशनल लॉ हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे ऐसा लॉ मेंशन कर देना है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, तो देखो अभी आप यहाँ पे कुछ कर नहीं सकते, तो सिर्फ एक चीज करो, इसको डिस्ट्रीब्यूट करो। 80 से 70% केसेस में ना डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे ना तो हो जाता है, ठीक है। तो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ मतलब क्या बोलता है, तो डिस्ट्रीब्यूटिव अगर आप देखोगे तो डिस्ट्रीब्यूटिव में यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, यहाँ पे देखो अगर P एंड Q है तो वो क्या हो जाता है, P एंड है ना, तो ये पहले P और Q पे चले जाता है, मतलब P एंड Q हो जाता है, और फिर और बीच में आ जाता है और P एंड R हो जाता है। मतलब बोलने का मतलब ऐसा है कि ये वाले पार्ट को मैं P रखूंगा तो P एंड Q हो जाएगा, मतलब P एंड Q, Q मतलब अपना ये वाला पार्ट, समझा। और फिर ये हो जाएगा और किसके साथ, P वाला पार्ट जो सेम है और वो हो जाएगा एंड इसके साथ, ये P वाला पार्ट हो गया और ये Q वाला पार्ट हो गया, ठीक है। तो ये P इसके साथ जाएगा और फिर इसके साथ जाएगा, ये डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ होता है। तो ये हमारा हो जाएगा डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। तो यहाँ पे हम लोग इसको लिख देंगे कि ये हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मेंशन करना बहुत जरूरी है। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, अब मैं फिर से डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगाता हूँ, ठीक है। अब मैं इसको फिर से अंदर देता हूँ। कभी भी याद रखना डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ मतलब क्या होता है, यहाँ पे एंड है और यहाँ पे और है, तो मतलब आपको इसको अंदर देना है। तो अगर आप इसको अंदर देखोगे तो क्या हो जाएगा, नेगेशन पी, और देखो मैं इनको अंदर दे रहा हूँ ना, तो वो हो जाएगा एंड नेगेशन क्यू, और फिर ये और आ जाएगा और यहाँ पे क्यू एंड नेगेशन क्यू हो जाएगा, समझे ये वाला पार्ट। और यहाँ पे भी सेम चीज करूंगा मैं, यहाँ पे इसको अंदर दूंगा तो ये क्या हो जाएगा, नेगेशन पी एंड पी हो जाएगा, और फिर और वाला पार्ट आ जाएगा, और फिर यहाँ पे हो जाएगा नेगेशन, यहाँ पे हो जाएगा Q and negation Q and P हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ आप मेंशन कर देना, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे जब भी आपको ऐसा दिखेगा तो आप कुछ नहीं कर सकते, तो उसको सेम एज इट इज लिख दो, ठीक है। बट यहाँ पे कुछ अगर आपको ऐसा देखा क्यू एंड नेगेशन क्यू, तो उसका भी एक लॉ है जो कि कॉम्प्लीमेंट लॉ होता है। यहाँ पे देखो क्यू एंड, यहाँ पे पी दिया हुआ है बट आप उसको क्यू अज्यूम कर लो, तो अगर क्यू एंड नेगेशन क्यू है तो वो फॉल्स होता है, ठीक है। अब अगर ये चीज आपको नहीं समझ रहा ना, तो ये चीज देखो ऐसे वे में देखो, यहाँ पे एंड है ना, एंड में हम क्या बोलते हैं, एंड में हम ये बोलते हैं कि ट्रू ट्रू तो ही ट्रू, बाकी सब फॉल्स। तो अगर बताओ अगर ये ट्रू होगा तो ये फॉल्स होगा, और अगर ये फॉल्स होगा तो ये ट्रू होगा, मतलब ये अलग अलग होंगे, तो ये ट्रू ट्रू नहीं होने वाला है, तो ये होगा क्या, फॉल्स हो जाएगा, क्योंकि ये ट्रू ट्रू नहीं होगा, क्योंकि ट्रू ट्रू तो ही ट्रू होता है एंड में, तो ये सिंपली फॉल्स हो जाएगा। और यहाँ पे भी सेम चीज मैं लिखूंगा और लिख दूंगा, और ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा एंड, सेम उसकी तरह ट्रू ट्रू तो ही ट्रू, मतलब ये क्या हो जाएगा फॉल्स, और इसको मैं कुछ नहीं कर सकता, तो ये क्यू एंड पी हो जाएगा, ठीक है। ये कैसे आया, ये हमारा कॉम्प्लीमेंट लॉ से आया, तो यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट लॉ लिख देने का। अब नेक्स्ट हम कैसे करेंगे, सॉरी अब इसी का नेक्स्ट पार्ट कैसे करेंगे, अब यही सेम चीज देखो, ये क्या है पी, कुछ तो अज्यूम करो पी और एफ है, ठीक है। तो ये क्या होता है, ये आइडेंटिटी लॉ होता है। आइडेंटिटी लॉ क्या बोलता है, देखो और है ना, ये और में क्या होता है, पी और एफ है, ठीक है, इसको पूरा पी अज्यूम करो, तो और में होता है फॉल्स फॉल्स तो ही फॉल्स, तो अगर ये फॉल्स होगा तो ये फॉल्स हो जाएगा, और अगर ये ट्रू होगा तो आंसर ट्रू होगा ना, क्योंकि देखो फॉल्स फॉल्स तो ही फॉल्स, या तो ट्रू फॉल्स, हम लोग ने ये सब किया था ना, ट्रू और फॉल्स रहेगा तो वो ट्रू हो जाएगा, मतलब डिपेंड क्या कर रहा है इस पे, ठीक है। तो इसी का एक अपना आइडेंटिटी का लॉ है जो कि ये बोलता है। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये वाला पार्ट पी और एफ कितना हो जाएगा, पी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसको क्या लिखेंगे, सेम एज इट इज लिख लेंगे, ठीक है। तो और ये और फिर और वाला पार्ट यहाँ पे भी सेम वही चीज है और है, तो यहाँ पे हो जाएगा क्यू एंड पी, ठीक है। तो ये ही हमें प्रूफ करना था जो कि हमारा राइट हैंड साइड हो गया, ठीक है। तो देखो यही वाला पार्ट हमें यूज करना है, और मैं कभी भी याद रखना पी और क्यू लूँ या क्यू और पी लूँ एक ही बात है, ठीक है, तो वो चलता है। तो ये हमारा प्रूफ हो गया। यहाँ पे आपको लिख देना कि आपने कौन सा लॉ लगाया, तो आइडेंटिटी लॉ लगाया वो लिख दो, ठीक है। अब नेक्स्ट हम देखते हैं, आ, ये चीज आपको स्टार्टिंग में नहीं समझेगा, थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा, ठीक है, बट इसको प्रैक्टिस करोगे, वीडियो को बार बार देखोगे, गारंटेड समझेगा। जो सब नहीं समझ रहा है, कुछ डिफिकल्ट लग रहा है, कमेंट्स में बता दीजिए, तो मैं उसको और सिंप्लीफाई करके एक वीडियो बना दूंगा। अब यहाँ पे देखना सेम चीज क्या करेंगे, तो पहली बात तो इनको कुछ कर नहीं सकते तो डिस्ट्रीब्यूटिव लगाओ, तो लेफ्ट हैंड साइड पहले मैं ले लेता हूँ।
अब मैं सेम चीज जैसे जैसे वहाँ पे कितना वहाँ पे करूँ, यहाँ पे करूँगा। तो यहाँ पे एक और चीज है, देखो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटिव थोड़ा सा लंबा पड़ेगा, तो हम एक और चीज कर सकते हैं जो कि है ये पी पी आपको कॉमन दिख रहा है, ठीक है। तो जब भी पी कॉमन दिख रहा है ना, तो ये एक्चुअली डिस्ट्रीब्यूटिव का ही पार्ट है, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूटिव का ही पार्ट है। बट कैसे देखो, अगर मैं यही सेम चीज को ऐसे लिख सकता हूँ, ठीक है, तो इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ, मतलब बोलने का मतलब ये है कि देखो ये वाला पार्ट अगर आप ढंग से देखोगे तो ये किसकी तरह मेंशन हो रहा है, ये देखो यहाँ पे ये वाला पार्ट देख लो, ये क्या है पी और क्यू, ठीक है, यहाँ पे दिख रहा रहेगा, यहाँ पे देखना, यहाँ पे ये क्या दिख रहा है पी और क्यू दिख रहा है, ठीक है, तो किधर की पी और क्यू दिख रहा है, तो ये सेम चीज है, देखो पी और क्यू, और फिर एंड है, और फिर ये वाला पार्ट और ये है, ठीक है, तो यही सेम चीज को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, मतलब आप देखो पी और पी कॉमन आ गया, ठीक है, इसको डिस्ट्रीब्यूटिव का मतलब वही उल्टा वाला पार्ट है, तो पी कॉमन आ जाएगा तो एंड को लेके आएगा, ठीक है, तो मतलब सॉरी और रहेगा, तो पी अगर मैं यहाँ पे ऐसा कॉमन निकालूं तो यहाँ पे पी कॉमन आ जाएगा और ये और वाला पार्ट आ जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा क्यू एंड नेगेशन क्यू। कभी भी याद रखना ये यहाँ पे हो जाएगा और ये वाले पार्ट ये जो दो है वो यहाँ पे हो जाएँगे, ठीक है। ये कहाँ से आया, ये हमें डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ से आया, ठीक है, ये लिखना बहुत जरूरी है, इसके मार्क्स कट होंगे। अब सेम चीज करूँगा, ये क्या है, ये अपना कॉम्प्लीमेंट लॉ है, आपको पता होगा, ठीक है। तो कॉम्प्लीमेंट लॉ एंड में क्या बोलता है, अगर आपको नहीं भी याद है तो इतना पता होना चाहिए, एंड है ना, एंड में क्या होता है ट्रू ट्रू तो ही ट्रू, तो ये ट्रू तो होने नहीं वाला, क्योंकि अगर ये ट्रू होगा तो ये फॉल्स होगा, तो अगर ये फॉल्स होगा तो ये ट्रू होगा, तो ये ट्रू ट्रू तो ही ट्रू तो नहीं होने वाला, तो ये फॉल्स ही रहेगा। और ये कहाँ से आया, ये कॉम्प्लीमेंट लॉ से आया, ठीक है, तो ये भी लिख देना है। अब फिर सेम चीज, अब यहाँ पे क्या है और, और मतलब क्या, ये अपना आइडेंटिटिकल है अगर आपको पता होगा, और में क्या होता है फॉल्स फॉल्स तो ही फॉल्स, तो अगर ये ट्रू और फॉल्स है तो ट्रू होगा, मतलब इस पे डिपेंड कर रहा है, तो ये मेरा पी हो जाएगा, जो कि मेरा क्या हो गया राइट हैंड साइड हो गया, तो वो इक्विवेलेंट प्रूफ हो गया। कैसे आया, आइडेंटिटी लॉ। तो आपको ये लॉ ये सब मेंशन करना जरूरी है, मैं पहले भी बोल रहा हूँ आपको स्टार्टिंग में थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, बट एक बार प्रैक्टिस करोगे तो ये बहुत अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। पूरा एक्सरसाइज इसी पे ही बेस्ड है। अब जैसे कि यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड ले लेता हूँ मैं, तो लेफ्ट हैंड साइड में लिख नहीं रहा हूँ, बट यहाँ पे आप एक चीज देखोगे तो पहले, पहले यहाँ पे देखना कि देखो क्यू क्यू कॉमन आ रहा है, ये सेम उसकी तरह हो गया जो अभी अभी किया था। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा पी और, मैंने बोला था ना ये वाला साइन यहाँ पे आ जाएगा पी और नेगेशन पी, और यहाँ पे एंड आ जाएगा क्यू। कभी भी याद रखना ये वाले पार्ट साथ में रहेंगे, ठीक है, जो भी आप कॉमन ले रहे हो एंड वाला पार्ट, और यहाँ पे और पी एंड नेगेशन क्यू को एज इट इज रखते हैं, ठीक है। ये कहाँ से आया, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ से, तो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ हम लिख देंगे।
अब अगला वाला पार्ट क्या रहेगा, ये देखो ये एक अपना कॉम्प्लीमेंट लॉ है, और में क्या होता है फॉल्स फॉल्स तो ही फॉल्स, तो ये दोनों फॉल्स तो होने नहीं वाले, तो मतलब ये क्या होगा, ट्रू होगा। तो ये हो जाएगा ट्रू एंड क्यू हो जाएगा, और यहाँ पे और पी एंड नेगेशन क्यू हो जाएगा, ठीक है। तो ये कहाँ से आया, ये कॉम्प्लीमेंट लॉ से आया। स्टार्टिंग में आपको ये सब लॉ लर्न करने के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, बट धीरे धीरे आप सीखोगे तो आपको अपने आप आने लगेगा, प्रैक्टिस की जरूरत है। अब ये क्या है, एंड, ये ठीक है, फिर से ये क्या हो गया, आइडेंटिकल लॉ हो गया। ये क्या होता है, ट्रू ट्रू तो ही ट्रू, और अगर ये फॉल्स होगा तो फॉल्स होगा, मतलब किस पे डिपेंड कर रहा है, क्यू पे, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला पार्ट मेरा एज इट इज आ गया, तो ये हो गया मेरा आइडेंटिकल लॉ, ठीक है, आइडेंटिकल लॉ हो गया। अब सेम चीज, अब मैं क्या करूंगा, अब इसको फिर से डिस्ट्रीब्यूट करूंगा। डिस्ट्रीब्यूटिव में क्या हो जाएगा, क्यू और पी, तो क्यू और पी और फिर एंड और क्यू और नेगेशन क्यू, ठीक है। कैसे, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ से, तो आपको यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटिव लिखना है। तो अगर आप एक चीज नोटिस कर रहे रहोगे ना तो आपको सिर्फ तीन मेजर लग रहा रहेगा, एक डिस्ट्रीब्यूटिव, एक कॉम्प्लीमेंट और आइडेंटिटी, ठीक है। तो इतना सब अगर दिया है ना तो उसमें कंफ्यूज मत हो, बट अगर तीन और चार लर्न करोगे ना तो एट्टी परसेंट सम सेम उसी से ही होने वाला है, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, सेम चीज है, यहाँ पे क्यू और पी को एज इट इज लिख देंगे, एंड ये क्या हो जाएगा, अपना कॉम्प्लीमेंट लॉ हो जाएगा। और में क्या होता है, फॉल्स फॉल्स तो ही फॉल्स, तो ये फॉल्स तो होने नहीं वाला है, ये ट्रू हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे इसको कॉम्प्लीमेंट लॉ लिख दो, ठीक है। अब नेक्स्ट वाला चीज क्या हो जाएगा, नेक्स्ट वाला चीज हो जाएगा, यहाँ पे एंड है, एंड मतलब क्या हो जाएगा, ये देखो और है और ये एंड ट्रू है, मतलब क्या, ट्रू ट्रू तो ही ट्रू, मतलब ये क्या हो जाएगा फॉल्स, तो मतलब इस पे डिपेंड करेगा, ठीक है। अगर मैं फॉल्स डालूंगा तो फॉल्स हो जाएगा, तो मतलब ये क्या हो जाएगा क्यू और पी, ये भी अपना क्या हो जाएगा आइडेंटिकल लॉ हो जाएगा। तो इससे हमारा लेफ्ट हैंड साइड प्रूफ हो गया, ठीक है। मैंने पहले बोला पी और क्यू या क्यू और पी एक ही बात है, तो ये हमारा राइट हैंड साइड वाला पार्ट हो गया, ठीक है। एक और सम देखते हैं। अब यहाँ पे देखना सेम चीज, अब यहाँ पे नेगेशन वाला पार्ट लेगा तो लेफ्ट हैंड साइड से स्टार्ट करो, यहाँ पे नेगेशन का रूल मत बोलना। तो नेगेशन पी इम्प्लाइज क्यू क्या बोलता है, वो सेम पी लिखने के लिए बोलता है, और फिर एरो मतलब क्या, एंड इसको नेगेशन हो जाएगा, ठीक है। ये कहाँ से आया अपना कंडीशनल लॉ, ठीक है, कंडीशनल लॉ बोलते हैं इसको, कंडीशनल लॉ, ठीक है। तो आप इसको ऐसा बोलोगे, ठीक है। तो अब ये वाला पार्ट कैसे हो जाएगा, अब सेम चीज है, यहाँ पे अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमें पता है कि देखो कुछ कॉमन नहीं आ रहा है, तो पहली बात तो मैं नेगेशन अंदर दे देता हूँ। तो नेगेशन देने पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एंड और ये हो जाएगा नेगेशन पी और क्यू हो जाएगा, ठीक है। आपको ये चीज समझा रहेगा, ये नेगेशन रूल है, तो यहाँ पे नेगेशन रूल लिख दीजिए, ठीक है। तो सिर्फ ये सब रूल में थोड़ा सा आपको लर्न करने में प्रॉब्लम होगा, बाकी सब ठीक है। अब देखो अभी आपको कुछ कॉमन दिख रहा है, कॉमन नहीं दिख रहा है। आ, पहली बात तो सॉरी ये प्रूफ हो गया, देखो ये वाला पार्ट इक्वल टू ये वाला पार्ट हो गया, ठीक है। तो ये तो डायरेक्टली हो गया, तो ये और अच्छी बात है।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम Jatin Sharma है। IIT JAM mathematics में मेरा All India Rank 406 था। मैं ऑनलाइन पर्सनल लेक्चर या तो डाउट सॉल्विंग रहता है, कोई भी क्लास रहेगा, कोई भी टॉपिक रहेगा Mathematics का, degree का भी रहेगा तो भी चलेगा। आप मुझे कॉल या WhatsApp कर सकते हैं, ईमेल एड्रेस भी मिल दिया है। आप सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और ये वीडियो में अगर आपको कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे फेसबुक या instagram पे पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।